Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, आज का टॉपिक है Kinesiology and biomechanics यानी गति विज्ञान और जैवयांत्रिकी विज्ञान। दोस्तों, जैसा कि यह किनेसियोलॉजी और बायोमैकेनिक्स का दूसरा पार्ट है, पहला पार्ट मैं कल अपलोड कर चुकी हूँ, उस वीडियो को भी देख लीजिए, फिर इस वीडियो को देखिए। तो दोस्तों, जैसा कि किनेसियोलॉजी और बायोमैकेनिक्स क्या है इसके बारे में मैं फर्स्ट पार्ट में बता चुकी हूँ। बायोमैकेनिक्स जो है फिजिक्स का पार्ट है, याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। किनेसियोलॉजी यानी कि पेशीय गति विज्ञान, किनेसिस और लोगस दो शब्दों से, ग्रीक शब्दों से बना है। किनेसिस मतलब गति और लोगस मतलब विज्ञान, यानी गति का विज्ञान। हमारे शरीर के अंग कैसे गति करते हैं ये किनेसियोलॉजी के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है। और बायोमैकेनिक्स हमारे शरीर के अंग किसी उपकरण के द्वारा कैसे, उपकरणों के साथ कैसे गति करते हैं, किस एंगल पर किस चीज को फेंका जाए, कितना कोण बनेगा, ये सभी चीजें बायोमैकेनिक्स के अंतर्गत होता है। ये फिजिक्स के एक शाखा है, याद रखिएगा। तो दोस्तों, आप जैसे कि जानते हैं कि आपका बिहार या स्टेट का एग्जाम फरवरी के अंत तक हो जाएगा 2024 का, और bpsc तीसरे चरण का जो टीचर्स का एग्जाम है वो मार्च में होगा। इतना जल्द फिर से आपको मौका मिल रहा है, इससे बड़ा बड़ा सुनहरा अवसर नहीं हो सकता। तो एकदम डेली बेसिस पे लग जाइए, आपने पढ़ा ही है, रिवीजन करना है। मैं रिवीजन आपको कराने के लिए डेली बेसिस पे तैयार हूँ और डेली बेसिस पे वीडियो अपलोड होगा। डेली बेसिस पे मेरे साथ बने रहिए, क्योंकि bpsc TRE 2 में जो Physical Education का एग्जाम हुआ है उसमें आप देख सकते हैं कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो मेरा पढ़ाया हुआ नहीं आया है। तो दोस्तों, चलते हैं आज के क्वेश्चन के माध्यम से देखते हैं। नेक्स्ट वीडियो आपका स्पोर्ट मेडिसिन यानी खेल चिकित्सा का होगा। तो दोस्तों, चलते हैं आज के वन लाइनर क्वेश्चंस के माध्यम से मैं आपका डाउट क्लियर कर रही हूं। तो दोस्तों, क्वेश्चन है किस प्लेन के द्वारा शरीर को आगे और पीछे भाग के रूप दर्शाया जाता है। तो कौन सा ऐसा प्लेन है जो शरीर को आगे पीछे भागों में बांटता है? वो होता है फ्रंटल प्लेन, प्लेन यानी अक्ष। दोस्तों, तल और अक्ष यानी एक्सिस और प्लेन, अक्ष यानी एक्सिस क्या होता है? एक बिंदु होता है, एक काल्पनिक रेखा होता है जिसकी चारों ओर गति होती है। और तल यानी प्लेन क्या होता है? जो एक एक्सिस यानी कि अक्ष के लंबवत पाया जाता है, जिससे शरीर में गति होती है।
हमारा जो प्लेन यानी तल होता है तीन होता है, सेजिटल प्लेन जिसे हम लेटरल या मीडियल प्लेन भी कहते हैं, फ्रंटल प्लेन दूसरा होता है जिसे क्रोनल या एंटीरियर पोस्टीरियर प्लेन कहते हैं, तीसरा होता है हॉरिजॉन्टल प्लेन जिसे ट्रांसवर्स प्लेन भी कहते हैं। अक्ष यानी एक्सिस जो है वो भी तीन प्रकार का होता है, frontal axis, sagittal axis and vertical axis. तो जो हमारा प्लेन होता है, तल होता है, वो सेजिटल, फ्रंटल, हॉरिजॉन्टल तीन होता है। जो सेजिटल प्लेन होता है वो शरीर को दाएं बाएं भागों में बांटता है और गति जो है आगे पीछे होती है, यानी फ्लेक्शन एक्सटेंशन मोमेंट्स जो होता है वह सेजिटल प्लेन में होता है। सेजिटल प्लेन यानी लेटरल या मीडियल प्लेन। अगर खेलों में हम एग्जाम्पल देखें दोस्तों तो running, jumping and somersault इसमें आएंगे। एंड दूसरा है फ्रंटल प्लेन जिसे क्रोनल या एंटीरियर पोस्टीरियर प्लेन कहते हैं। फ्रंटल प्लेन जो है शरीर को आगे पीछे भागों में बांटता है और गति जो है दाएं बाएं होती है, यानी एबडक्शन एडक्शन मोमेंट जैसे हमारे शोल्डर, हिप का होता है। खेलों में हम एग्जाम्पल देखें फ्रंटल प्लेन का तो cartwheel, side jump, side run आदि होंगे। तीसरा प्लेन होता है हॉरिजॉन्टल प्लेन जिसे ट्रांसवर्स प्लेन भी कहते हैं। हॉरिजॉन्टल प्लेन जो है शरीर को ऊपर नीचे भागों में बांटता है और गति जो है ऊपर नीचे यानी सभी रोटेटरी एंड एलिवेशन यानी कि सभी घूर्णनीय और चक्रीय गतियां होती हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं जिस बिंदु पर तीनों प्लेन सेजिटल, फ्रंटल, हॉरिजॉन्टल मिलती हैं उस बिंदु को सीजी पॉइंट यानी सेंट्रल ग्रेविटी पॉइंट या कार्डिनल पॉइंट कहते हैं। और एक्सिस भी तीन होता है, फ्रंटल, सेजिटल एंड वर्टिकल। जो फ्रंटल एक्सिस होता है उसे ट्रांसवर्स एक्सिस भी कहते हैं और जो सेजिटल प्लेन के लंबवत होता है, यानी सेजिटल प्लेन के लंबवत है तो सेजिटल वाला क्रिया यहाँ पे होगा। तो इसको मैं समझा चुकी हूँ दोस्तों। नेक्स्ट है कोणीय गति उत्पन्न होती है। तो दोस्तों कोणीय गति जो होती है वृत्त के केंद्र से होती है, ठीक है। मान लीजिए दोस्तों आप हाथ पैर आप चलते हैं या दौड़ते हैं तो हाथ पैर को ऊपर नीचे ऐसे करते हैं, फ्लेक्शन एक्सटेंशन मूवमेंट होता है। उस समय जो आपका गति होती है एक प्रकार की कोणीय गति होती है। मान लीजिए ये 90 अंश का कोण है, यहाँ पे आपका जो बिंदु होगा बीच में होगा, तो कभी भी वृत्त के केंद्र में जो होता है कोणीय गति उत्पन्न होती है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो सतहों के स्पर्श से उत्पन्न होने वाला बल क्या कहलाता है? तो मैं जस्ट पिछली वीडियो में बताई हूं कि दोस्तों जो दो सतह होता है उन दोनों के स्पर्श से होने वाला बल फ्रिक्शन यानी कि घर्षण बल कहलाता है। फ्रिक्शन यानी कि घर्षण बल कहलाता है।
घर्षण बल क्या होता है? जब कोई वस्तु किसी सतह पर गति करती है तो उसकी गति के विपरीत दिशा में एक बल कार्य करता है जिसे घर्षण बल कहते हैं। एक गति का विरोध करता है। दोस्तों जैसा कि घर्षण जो है खुरदुरे, अगर सतह खुरदुरा है तो घर्षण ज्यादा होगा, अगर सतह अगर स्मूथ यानी चिकना है तो घर्षण कम होगा। नेक्स्ट है मेडियोलेटरल एक्सिस एवं सेजिटल प्लेन गति के उदाहरण हैं। तो दोस्तों सेजिटल प्लेन में क्या होता है? सेजिटल प्लेन जो होता है वह शरीर को दाएं बाएं भागों में बांटता है, गति आगे पीछे होती है। तो इसके उदाहरण कलाई का रेडियल डेविएशन हो जाएगा। नेक्स्ट है वैज्ञानिक आइसेंक की पर्सनालिटी इन्वेंट्री मापती है। तो वैज्ञानिक आइसेंक की पर्सनालिटी इन्वेंट्री जो है वो व्यक्ति के इंट्रोवर्जन एंड एक्सट्रोवर्जन के रूप को मापता है। नेक्स्ट है गति की इकाई क्या है? तो दोस्तों गति की इकाई दो होती है, एक होता है किलोमीटर प्रति आवर यानी किलोमीटर प्रति घंटा और एक होता है मीटर प्रति सेकेंड। यदि आपके क्वेश्चंस में अगर स्पीड यानी गति की अगर इकाई यानी यूनिट पूछे, अगर ऑप्शन में किलोमीटर पर आवर है तो भी वो राइट रहेगा, यदि ऑप्शन में मीटर प्रति सेकेंड है तो वो भी आपका राइट रहेगा। अगर मीटर के साथ रहेगा तो प्रति सेकेंड होगा, किलोमीटर के साथ होगा तो प्रति आवर होगा यानी घंटा होगा। ठीक है। नेक्स्ट है प्रथम श्रेणी के उत्तोलक में अक्ष होता है। तो दोस्तों अक्ष यानी एक्सिस, जैसे कि मैंने आपको हर वीडियो में बताया हुआ है FAR, ठीक है, FAR यानी कि 312। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रथम श्रेणी के उत्तोलक के ऊपर क्या है, A है, A यानी कि एक्सिस यानी अक्ष। तो प्रथम श्रेणी के उत्तोलक में जो एक्सिस होता है बीच में होता है, द्वितीय प्रकार के उत्तोलक में रेसिस्टेंस यानी भार बीच में होता है और तृतीय प्रकार के उत्तोलक में फोर्स यानी कि बल बीच में होता है। तो यहाँ पे प्रथम प्रकार के उत्तोलक को संतुलन का लीवर, द्वितीय प्रकार के उत्तोलक को बल का लीवर और तृतीय प्रकार के उत्तोलक को गति का लीवर कहते हैं। नेक्स्ट है अपकेंद्री यानी सेंट्रीपिटल, सॉरी अपकेंद्री यानी सेंट्रीफ्यूगल और अभिकेंद्री यानी सेंट्रीपिटल बल न्यूटन के किस नियम का उदाहरण है? तो दोस्तों यह तृतीय नियम क्रिया प्रतिक्रिया के नियम का उदाहरण है, अपकेंद्री और अभिकेंद्रीय बल। अपकेंद्री यानी कि बाहर की ओर, अपकेंद्री यानी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो बाहर की ओर लगती है, केंद्र से बाहर की ओर। अभिकेंद्री यानी सेंट्रीपिटल फोर्स जो होता है वो केंद्र की ओर लगता है। नेक्स्ट दोस्तों कुश्ती का खिलाड़ी दांव लगाने के लिए सबसे अधिक किस संतुलन का प्रयोग करता है? तो दोस्तों वह स्थायी संतुलन का प्रयोग करता है।
नेक्स्ट है, प्रथम श्रेणी का उत्तोलक बढ़ाने वाले घटक हैं। जो प्रथम श्रेणी का उत्तोलक होता है जिसमें एक्सिस बीच में होता है वह बल गति दोनों को बढ़ाने वाला घटक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बढ़ते हुए बच्चों के लिए शारीरिक शिक्षा पाठ्यक्रम कैसा होना चाहिए? तो दोस्तों हमेशा पाठ्यक्रम किसी का भी हमेशा बालक केंद्रित होना चाहिए। नेक्स्ट है दोस्तों, रेखीय गति एक उदाहरण है। तो रेखीय गति एक सीधी रेखा में होती है, जैसे 100 मीटर का दौड़ एक प्रकार का रेखीय गति का उदाहरण होगा। नेक्स्ट है, बाइसेप्स मांसपेशियां जो फोर आर्म से जुड़ी होती हैं किस उत्तोलक का कार्य करती हैं? तो यह बीच में जो जुड़ी होती है हमेशा दोस्तों हमारे शरीर में जो ज्वाइंट्स होते हैं वो एक्सिस का काम करेंगी, मांसपेशियां फोर्स लगाने का काम करेंगी, जो अंग होते हैं वो भार यानी रेसिस्टेंस का काम करेंगी। तो यहाँ पे प्रथम श्रेणी के उत्तोलक का यह कार्य करती है। नेक्स्ट है दोस्तों, उछल कूद व्यायामों में हाथों और पैरों का उपगमन एवं अपगमन में उपयोग होता है। तो यह इसमें भूपृष्ठ समानांतर सतह का उपयोग होता है। नेक्स्ट है, सेट कमांड पर तेज धावक किस स्थिति में रहता है? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं स्प्रिंट दौड़ों में इसमें 100, 200, 400 मीटर दौड़ और जो रिले रेस होता है इसमें 3 कमांड दिए जाते हैं। इसमें क्राउच स्टार्ट, बैठकर खड़े होकर बैठकर स्टार्ट दिया जाता है स्प्रिंट दौड़ों में। तो इसमें 3 कमांड दिए जाते हैं, on your mark, set and go. तो सेट के स्थिति में अस्थिर संतुलन होता है और हमारा भार कंधों और हाथों पर होता है। नेक्स्ट दोस्तों, तेज गति की दौड़ों में मुख्य कारक है। तो दोस्तों तेज गति की दौड़ों में मुख्य कारक होता है मांसपेशीय तंतु के प्रकार। जो मांसपेशी फाइबर होती है दो प्रकार की होती है, red muscle fibre and white muscle fibre. Red muscle fibre जो होता है वो स्लो ट्विस्ट फाइबर यानी धीरे धीरे संकुचित होता है, जो सहनशीलता या एरोबिक क्रियाओं वाले अधिक समय की सहनशीलता वाले क्रियाओं के लिए उपयोगी होता है। जो व्हाइट मसल फाइबर होता है फास्ट ट्विस्ट यानी जल्दी जल्दी संकुचित होता है, वह अनएरोबिक क्रियाओं यानी कि ऑक्सीजन की अनुपस्थिति वाले क्रियाओं जिसमें कि स्ट्रेंथ ज्यादा होती है, इस इंटेंसिटी यानी तीव्रता ज्यादा होती है, ऐसे क्रियाओं के लिए काम आता है। नेक्स्ट दोस्तों, किस कोण के पश्चात अतिरिक्त खिंचाव प्रारंभ होता है? तो दोस्तों 180 डिग्री तक आप अपने को खींचेंगे तो वहां पे अतिरिक्त खिंचाव प्रारंभ होता है, जैसे कि कंधे को ऊपर उठाना। नेक्स्ट है, समतान संकुचन को यह भी कहते हैं। तो समतान संकुचन यानी कि जहां पे तनाव बना रहे बट आपका मांसपेशी जो है स्थिर रहे, न लंबाई बढ़े न घटे, तो उसे हम स्थिर संकुचन यानी कि आइसोमेट्रिक कंट्रक्शन कहते हैं। नेक्स्ट है, जब केंद्रोपसारी यानी कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो केंद्र से बाहर की ओर लगती है, एंड केंद्राभिगामी यानी सेंट्रीपिटल फोर्स जो केंद्र की ओर लगती है, बल एक दूसरे को संतुलित करते हुए हैं, तब रिंग बॉल क्या करता है, तो और अधिक गति से चलेगा। यानी सेंट्रीपिटल और सेंट्रीफ्यूगल जो दोनों जो फोर्स होती हैं एक दूसरे को संतुलित करते हैं, तो तब उस कंडीशन में रिंग बॉल जो है और अधिक गति से चलेगा। नेक्स्ट है आकुंचन तथा विस्तारण यानी फ्लेक्शन और एक्सटेंशन किस अक्ष के इर्द गिर्द होते हैं दोस्तों? तो यह आपका होता है वह फ्रंटल एक्सिस होगा और सैजिटल प्लेन होगा, याद रखिएगा, क्योंकि फ्रंटल एक्सिस जो होता है वो सैजिटल प्लेन के लंबवत होता है और सैजिटल प्लेन जो है शरीर को दाएं बाएं भागों में बांटता है और गति आगे पीछे यानी फ्लेक्शन एक्सटेंशन मूवमेंट होता है। तो याद रखिएगा यहाँ पे फ्रंटल एक्सिस होगा और सैजिटल प्लेन होगा। तो मध्य पार्श्विक अक्ष और मेसोलेटरल एक्सिस आपका होगा। लेटरल एक्सिस आपको सैजिटल प्लेन को कहते हैं, इसलिए अच्छे से देख लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि मैं type of plane and axis के बारे में वीडियो अच्छे से बनाया हुआ है। नेक्स्ट है दोस्तों अग्र धरातल यानी फ्रंटल प्लेन शरीर को विभाजित करता है। तो जो फ्रंटल प्लेन होता है शरीर को आगे पीछे भागों में बांटता है और गति दाएं बाएं होती है यानी एबडक्शन एडक्शन। तो फ्रंटल प्लेन शरीर को आगे पीछे भागों में अग्र पश्च अर्ध में बांटता है। नेक्स्ट है घुटना विस्तारण किन मांसपेशियों द्वारा होता है? तो दोस्तों हमारा जो जांघ के ऊपर की मांसपेशी क्वाड्रिसेप्स मसल्स होती है जो चार पेशियों से मिलकर बना होता है, rectus femoris, vastus lateralis, vastus medialis, vastus intermedialis, इन चारों से मिलकर बना होता है। तो ये चारों जो है पेशियां एक क्वाड्रिसेप्स की ग्रुप है और जो घुटने को विस्तारण करने और हिप को मोड़ने का काम आता है। और घुटने को मोड़ने का काम कौन करता है? तो हमारा जो हेमस्ट्रिंग मसल्स होती है, जो जांघ के पीछे वाली मसल्स होती है, जो तीन पेशियों से मिलकर बना होता है, बाइसेप्स फेमोरिस, सेमीमेम्ब्रेनियस और सेमीटेंडिनियस। नेक्स्ट है स्थायित्व की मात्रा किस घटक पर निर्भर करती है? तो दोस्तों स्थायित्व यानी कि संतुलन की बात कर रहा है, तो आपका जितना ही जो सेंटर ग्रेविटी पॉइंट है वो जितना नीचे रहेगा उतना ही ज्यादा संतुलन अच्छा होगा, स्थायित्व अच्छा होगा। और आपका आधार जो है जितना चौड़ा होगा, बड़ा होगा, उतना ही संतुलन अच्छा रहेगा वस्तु का, ठीक है। तो यहाँ पे आधार का क्षेत्र कैसा है, शरीर का वजन कहाँ है और घर्षण बल, ये स्थायित्व की मात्रा इन सभी पर निर्भर करता है। नेक्स्ट है ऐसे कौशल को क्या कहते हैं जिसकी तैयारी के लिए समय मिलता है, स्थिति का पूर्वदर्शन होता है तथा संचलन पर पूर्ण नियंत्रण होता है। इस प्रकार के कौशल को स्वगतिकृत कौशल कहते हैं। इस प्रकार के कौशल को स्वगतिकृत कौशल कहते हैं।
नेक्स्ट है न्यूटन की गति का तीसरा नियम मुख्य रूप से किसके लिए उपयोगी है? तो दोस्तों न्यूटन की गति का तीसरा नियम है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, यानी कि हम जिस वस्तु पर जितना फोर्स लगाते हैं बदले में वस्तु भी हमारे ऊपर उतना ही फोर्स लगाता है। तो पहले बल को क्रिया और दूसरे बल को प्रतिक्रिया कहते हैं। जैसे तैराक द्वारा पानी को आगे बढ़ना, ठीक है, जैसे तैराक पानी को क्या करता है, पीछे की तरफ लाता है तो हम आगे बढ़ते हैं। जैसे वॉकिंग यानी पैदल चाल, बंदूक चलने पर पीछे की ओर गिर जाना, गेंदों का ड्रिबलिंग करना, बॉल को दीवार पर फेंकना, ऊंची कूद के खिलाड़ी द्वारा नम सतह की जगह ठोस सतह का चयन करना, ड्रिबलिंग करना, ये सभी क्या होंगे, क्रिया प्रतिक्रिया का उदाहरण होंगे। और जबकि यहाँ पे रनिंग जंपिंग भी आपका क्या होगा, क्रिया प्रतिक्रिया के नियम का एक एग्जाम्पल होंगे, उपयोगी होगा। न्यूटन ने तीन गति के नियम दिए हैं। न्यूटन ने 1687 में प्रिंसिपिया पुस्तक में गति के तीन नियमों का प्रकाशन किया है। दोस्तों जैसा कि आपको सन पूछ देता है, जैसा कि किनेसियोलॉजी कब प्रचलन में आया ये पूछ दिया था bpsc TI 2 में, तो कुछ भी पूछ सकता है। गति के तीन नियमों का न्यूटन ने कब प्रकाशन किया, 1687 में, याद रखिएगा। किस पुस्तक में, अपने पुस्तक प्रिंसिपिया में। तीन नियम कौन से हैं? प्रथम नियम को जड़त्व का नियम, जड़ता का नियम, अकर्मण्यता का नियम, लॉ ऑफ इनर्शिया, गैलीलियो का नियम आदि नामों से जाना जाता है। द्वितीय नियम को संवेग का नियम, त्वरण का नियम, law of motion, law of acceleration, momentum, बल के प्रतिबल का नियम आदि नामों से जाना जाता है। तीसरे नियम को क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, law of action reaction, counter force law, law of reciprocal action आदि नामों से जाना जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, चलने के गेट साइकिल में स्टांस फेज और स्विंग फेज का अनुपात लगभग क्या होता है? तो 60:40 होता है। नेक्स्ट है प्रक्षेपण के समय की गणना की जाती है, तो t बराबर 2v sin theta upon g। दोस्तों प्रक्षेपण का आप जरूर वीडियो देख लीजिएगा, मैंने प्रक्षेपण पर, प्रोजेक्टाइल पर वीडियो बनाया हुआ है। Kinesiology and biomechanics वाले Playlist में जाइए और सभी वीडियो को जरूर देख लीजिए, वहां से क्वेश्चन 100% बनेंगे, चाहे आपके BiharSTET हो चाहे bpsc का मेन एग्जाम हो। नेक्स्ट है बैलिस्टिक मूवमेंट फेज का सही क्रम क्या है? तो इसका सही क्रम है पहले क्रिया, फिर रिकवरी और फिर तैयारी यानी कि प्रिपरेशन, ठीक है। नेक्स्ट है, यहाँ पे तो होना चाहिए पहले क्रिया, पहले तैयारी, क्रिया, तब रिकवरी, जो भी है। बैलिस्टिक मूवमेंट का फेज सही क्रम है क्रिया, रिकवरी और तैयारी। नेक्स्ट है किस घर्षण किस पर निर्भर करता है? तो दोस्तों पदार्थ के स्वरूप पर निर्भर करता है, पदार्थ के स्वरूप और धरातल पर निर्भर करता है कि घर्षण अधिक होगा कि कम होगा। यदि धरातल यानी सतह जो है खुरदुरा होगा तो घर्षण अधिक होगा, अगर धरातल चिकना होगा, स्मूथ होगा तो घर्षण कम होगा।
जैसा कि दोस्तों आप समझते हैं कि जो भी स्पोर्ट्स होता है, स्पोर्ट्स के लिए जो शूज होते हैं, जो रनिंग के लिए शूज होते हैं, उसमें सोल यानी कि टाके लगाए जाते हैं, जो कील होता है वो जूतों में रहता है, तो वो किस लिए लगाया जाता है? वो घर्षण बल को बढ़ाने के लिए लगाया जाता है कि जो धावक है वो गिरे नहीं और भूमि के साथ उसका पकड़ बना रहे और घर्षण बल बना रहे। नेक्स्ट है दोस्तों, मोशन के आकस्मिक विश्लेषण को कहते हैं। तो मोशन के आकस्मिक विश्लेषण को डायनामिक्स कहते हैं। दोस्तों किस शब्द की कैसे उत्पत्ति हुआ है इसको जरूर याद कर लीजिएगा कि किनेसियोलॉजी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुआ है, ग्रीक शब्द से, और किन शब्द जैसे मूवर शब्द दे दिया था आपका मोटिवेशन से, प्रेरणा से। नेक्स्ट है, किस पदार्थ में मात्रा और भार दोनों निश्चित होते हैं? तो द्रव जो होता है जिसमें मात्रा और भार दोनों निश्चित होते हैं। पदार्थ की तीन अवस्थाएं होती हैं, ठोस, द्रव और गैस, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, संरचना और गमन के बीच गुणात्मक और मात्रात्मक अंतरापृष्ठ का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है? तो दोस्तों संरचना और गमन के बीच गुणात्मक और मात्रात्मक अंतरापृष्ठ का अध्ययन यह बायोमैकेनिक्स के अंतर्गत किया जाता है और किनेसियोलॉजी के अंतर्गत केवल शरीर के अंगों की गति के बारे में बात किया जाता है। नेक्स्ट है, हवाई गति में तीन अभिविन्यास हो सकते हैं, ऊर्ध्वाधर यानी कि वर्टिकल, अनुप्रस्थ और झुकाव। इनमें से ऊर्ध्वाधर अभिविन्यास में कौन सा शामिल है? तो इसमें आपका होगा ऊर्ध्वाधर में कम से कम उठना, अधिक से अधिक घसीटना। नेक्स्ट है, श्रोणी संधि के इर्द गिर्द मांसपेशियों के चार समूह होते हैं, इनमें से मध्यवर्ती मांसपेशी समूह किसके लिए कार्य करता है? तो वह अभिवर्तन के लिए कार्य करता है। नेक्स्ट है, एक जिम्नास्ट शरीर के घूर्णन की त्रिज्या में फेर बदल करके लगातार कई बार क्षैतिजिक दंड पर ज्वाइंट स्विंग करता है, इसके लिए वह क्या करता है? इसके लिए वह घूर्णन की त्रिज्या को लगातार बारी बारी से घटाता और बढ़ाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, फ्लेक्शन का तात्पर्य क्या है? फ्लेक्शन मतलब किसी चीज को मोड़ना। तो मोड़ने में क्या होता है, दो हड्डियों के बीच का कोण कम होता है। तो फ्लेक्शन का मतलब होता है दो हड्डियों के बीच का कोण कम होना, और एक्सटेंशन का तात्पर्य होता है दो हड्डियों के बीच का कोण का बढ़ना। जैसे हम डंबल अभ्यास करते हैं तो ऊपर की तरफ लागते हैं तो फ्लेक्शन होता है, उस कंडीशन में दो हड्डियों के बीच का जो कोण होता है वो कम होता है। और एक्सटेंशन में क्या करते हैं, डंबल्स को नीचे ले आते हैं और इस कंडीशन में दो हड्डियों के बीच का कोण क्या होता है, बढ़ता है। दोस्तों एक क्वेश्चन पूछा हुआ था आपके bpsc TI 2 में कि दो हड्डियों के बीच का कोण कम होना क्या कहलाता है, तो फ्लेक्शन वहां पे राइट आंसर था।
नेक्स्ट है दोस्तों एबडक्शन। यहाँ पे एबडक्शन नहीं पूछा है, हाथ को बगल में उठाना एबडक्शन होगा, जबकि एनाटॉमिकल पोजीशन मतलब एनाटॉमिकल पोजीशन से दूर ले जाना यानी बगल में उठाना एबडक्शन होता है। अब पुनः वापस बगल में आ जाना यानी कि एनाटॉमिकल पोजीशन में आना एडक्शन कहलाता है। तो यहाँ पे पूछा है एडक्शन का क्या तात्पर्य है। तो शरीर का कोई अंग एडक्शन मूवमेंट्स के बाद, एबडक्शन मूवमेंट्स के बाद शरीर एनाटॉमिकल पोजीशन में आना एडक्शन कहलाता है। तो इस गति से एक क्वेश्चन जरूर आता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों कि हैमर थ्रो में हैमर को घुमाते वक्त कौन सा फोर्स लगता है। दो बल कार्य करता है, एक सेंट्रीपिटल एक सेंट्रीफ्यूगल। सेंट्रीपिटल यानी कि अभिकेंद्रीय बल जो केंद्र की तरफ लगता है। तो जब हम हैमर को घुमाते हैं तो उस कंडीशन में अभिकेंद्रीय बल यानी कि सेंट्रीपिटल फोर्स लगता है केंद्र की तरफ। नेक्स्ट है हैमर थ्रो का हैमर छोड़ते समय कौन सा फोर्स लगता है। तो घुमाते समय सेंट्रीपिटल यानी कि अभिकेंद्रीय केंद्र की तरफ लगता है और छोड़ते समय अपकेंद्रीय बल ज्यादा लगता है यानी सेंट्रीफ्यूगल यानी केंद्र से बाहर की ओर बल लगता है। नेक्स्ट है दोस्तों सेंट्रीपिटल तथा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स न्यूटन के किस नियम के अंतर्गत आते हैं। तो यह तृतीय नियम क्रिया प्रतिक्रिया के नियम के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है इंटरनल फोर्स, आंतरिक बल किसे कहते हैं। तो बल दो प्रकार का होता है, external and internal. Internal force यानी आंतरिक बल मांसपेशियों द्वारा लगाए गए बल को आंतरिक बल कहा जाता है। नेक्स्ट है एक्सटर्नल फोर्स यानी बाह्य बल किसे कहते हैं। तो दोस्तों जो घर्षण बल, हवा का प्रतिरोध, गुरुत्वाकर्षण बल, ये सभी बाह्य बल में आएंगे। तो प्रतिरोध एवं गुरुत्वाकर्षण बल यहाँ पे राइट होगा। नेक्स्ट है दोस्तों एक खिलाड़ी जब किसी बॉल को कैच लेता है और बॉल का हाथों में संपर्क आने के बाद वो हाथों को नीचे की तरफ खींचता है, यहाँ पर न्यूटन का कौन सा नियम लगता है? तो दोस्तों यहाँ पे सबसे ज्यादा दूसरा नियम संवेग का नियम, यानी कि जिस दिशा में वस्तु जा रही है बल उसी दिशा में लगता है, तो यहाँ पे संवेग का नियम ज्यादा होगा। बट यहाँ पे पहला, दूसरा, तीसरा तीनों नियम दिया है, लेकिन एक क्वेश्चन आप ढूंढेंगे तो दूसरा नियम ज्यादा होगा। अगर ऐसा देगा तो पहला, दूसरा, तीसरा तीनों लगा दीजिएगा, अगर केवल दूसरा होगा तो केवल दूसरा आपका ज्यादा राइट होगा। नेक्स्ट है, इस क्वेश्चन को आप अच्छे से देखिएगा और फिर कमेंट कीजिएगा डिस्क्रिप्शन में, कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट दोस्तों मांसपेशी मापन की इकाई क्या है? तो मांसपेशी मापन की इकाई माइक्रोन होती है। नेक्स्ट दोस्तों फोर्स यानी कि बल की इकाई क्या है? तो दोस्तों फोर्स यानी कि बल की इकाई होती है, यहाँ पे दोस्तों गलत दिया है, मीटर प्रति सेकेंड और किलोमीटर पर आवर, ये स्पीड यानी कि गति की इकाई है, जबकि फोर्स यानी कि बल की इकाई जो है वह सीजीएस पद्धति में डाइन होता है, एमकेएस में किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, या पास्कल या न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है और FPS पद्धति में पाउंडल होता है। जैसे कि CGS का फुल फॉर्म होता है सेमीग्राम सेकेंड, यानी CGS पद्धति में बल का मात्रक डाइन होगा। MKS का फुल फॉर्म होता है मीटर किलोग्राम सेकेंड, तो MKS पद्धति में बल का मात्रक होता है किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर या पास्कल या न्यूटन मीटर, सॉरी दोस्तों दाब का मात्रक होता है पास्कल और न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर, याद रखिएगा। तो MKS पद्धति में मीटर, MKS का फुल फॉर्म होता है मीटर किलोग्राम सेकेंड। MKS पद्धति में बल का मात्रक होता है किग्रा यानी किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर और FPS पद्धति में FPS का फुल फॉर्म होता है फुट पाउंड सेकेंड और FPS पद्धति में बल का मात्रक होता है पाउंडल, पाउंड नहीं होता है पाउंडल। जो दाब होता है, दाब का मात्रक होता है पास्कल और न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर, याद रखिएगा। नेक्स्ट दोस्तों एक्सेलरेशन यानी त्वरण की इकाई क्या होता है? तो त्वरण की इकाई होता है मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। त्वरण की इकाई क्या होता है? मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। और एक्सेलरेशन यानी त्वरण का सूत्र क्या होता है कि अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग अपान समय अंतराल। नेक्स्ट दोस्तों वर्क की इकाई क्या होता है? तो वर्क और एनर्जी दोनों की इकाई होता है जूल, याद रखिएगा। नेक्स्ट दोस्तों पावर यानी कि शक्ति की इकाई होता है वाट, ठीक। नेक्स्ट दोस्तों फोर्स के बराबर क्या होता है? तो फोर्स यानी बल का सूत्र होता है द्रव्यमान गुणे त्वरण। नेक्स्ट है मोमेंटम के बराबर क्या होता है, यानी संवेग मोमेंटम बराबर होता है किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड, किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड। नेक्स्ट है एक्सेलरेशन बराबर होता है, तो एक्सेलरेशन जो होता है अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग अपान समय अंतराल। नेक्स्ट है वर्क के बराबर क्या होता है? तो वर्क जो है कार्य बराबर बल गुणे विस्थापन, ठीक है। बल लगाकर बल की दिशा में विस्थापन करना ही कार्य कहलाता है, तो कार्य बराबर हो जाएगा बल गुणे विस्थापन, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों काइनेटिक एनर्जी के बराबर होता है, तो काइनेटिक एनर्जी जो होता है 1/2 mv² इसका सूत्र होता है। नेक्स्ट है रेडियन बराबर कितना कोण होता है? तो एक रेडियन बराबर 57.3 डिग्री होता है। नेक्स्ट है 360 अंश पर कितने रेडियंस होंगे? तो यहाँ पे 2 पाई आपका राइट होगा, इसको निकालना पड़ेगा, किसी और वीडियो में इसको बता दिया जाएगा। नेक्स्ट काइनेसिस शब्द का क्या अर्थ है? तो किनेसियोलॉजी दो शब्द, ग्रीक के दो शब्दों से मिलकर बना है, काइनेसिस यानी और लोगस। काइनेसिस शब्द का अर्थ होता है पेशीय गति और लोगस का अर्थ होता है अध्ययन यानी कि पेशीय गति यानी गति विज्ञान। नेक्स्ट गति विज्ञान दो ग्रीक शब्दों से मिलकर बना है, कौन कौन से? किनेसिस और लोगस, काइनेसिस और लोगस यानी कि गति और अध्ययन यानी गति का अध्ययन यानी गति का विज्ञान।
नेक्स्ट है, अरस्तु ने पेशी गति अध्ययन के संबंध में पुस्तकों की रचना की। तो कौन कौन से पुस्तकों की अध्ययन रचना की है अरस्तु जी ने? Parts of animals, movement of animals, progression of animals. जैसे कि पेशी किनेसियोलॉजी के जनक जो है यानी पेशी गति विज्ञान के जनक हैं अरस्तु। नेक्स्ट है, किनेसियोलॉजी गति विज्ञान के अध्ययन का क्षेत्र क्या है? तो इसका अध्ययन का क्षेत्र होता है एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी। नेक्स्ट है, मानव शरीर एक जटिल रचना पर कौन सा सिद्धांत लागू होता है? तो इस पे जैव यांत्रिकी यानी कि बायोमैकेनिक्स का सिद्धांत लागू होता है। एक शारीरिक शिक्षा यानी शारीरिक शिक्षा एवं खेलकूद की गतिविधियों में खिलाड़ी किससे गति उत्पन्न करते हैं? तो मांसपेशीय बल से, यांत्रिक बल से गति उत्पन्न करते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, अरस्तु ने अपनी किस पुस्तक में पशुओं के शरीर की यांत्रिकी व्यवस्था वर्णित की है? तो मूवमेंट्स ऑफ एनिमल्स में इन्होंने पशुओं के शरीर की यांत्रिकी व्यवस्था का वर्णन किया है। नेक्स्ट है, खेल प्रशिक्षक खिलाड़ियों को पहले किस विधा से परिचित करवाता है? तो सबसे पहले वो काइनेटिक्स एंड काइनेमेटिक्स से अध्ययन करवाता है। दोस्तों काइनेटिक्स और काइनेमेटिक्स दोनों पर मैं अच्छे से वीडियो बना दूंगी, क्योंकि आपके bpsc TI 2 में एक क्वेश्चन पूछा हुआ था काइनेटिक्स से और काइनेमेटिक्स से, जहां केंद्र में फोर्स जो है बल मुख्य होता है, काइनेटिक्स में फोर्स पर यानी कि बल पर जोर दिया जाता है, और जबकि काइनेमेटिक्स में वस्तु की गति में परिवर्तन पर बल दिया जाता है। याद रखिएगा, आपकी bpsc TI 2 में क्वेश्चन पूछा था कि वह क्षेत्र जहां बलों का अध्ययन फोकस में रहता है क्या कहलाता है? तो वहां पे राइट आंसर था काइनेटिक्स। काइनेटिक्स मतलब फोर्स मेन होता है, याद रखिएगा। और काइनेमेटिक्स में क्या होता है कि वस्तुओं की परिवर्तित गति का अध्ययन किया जाता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। ये दो वीडियो में आपने किनेसियोलॉजी और बायोमैकेनिक्स के मुख्य मुख्य क्वेश्चंस पूरा हो गया। कोई भी डाउट आपको नहीं होगा। दोस्तों मेरे साथ बने रहिए, सभी डाउट आपके क्लियर होंगे। मैं आपको एक ऑथेंटिक जानकारी देती हूँ, यहाँ पे टाइम पास थोड़ा भी नहीं होता है, एकदम आपके टाइम का ध्यान रखा जाता है। तो दोस्तों अगला जो वीडियो होगा वो खेल चिकित्सा यानी कि स्पोर्ट्स मेडिसिन से रिलेटेड होगा, जिसमें उस स्पोर्ट्स मेडिसिन के सभी डाउट्स को क्लियर किया जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।